थोड़ी क्षणों में आपनी वच्चे उपसीच आई छे ए पेला आपनी वच्चे वर्षोथी जम्वेती उल्माई हिंसाथी संक्डायला अने आपना कौम ना रहबर हजरत महलाना मुफ्ति महमुद बाडोली साब आपनी वच्चे उपसीच छे आपने विदंती छे आज न बिस्मि आल्षपार इरह मुझे वारी साफार का थीा साइजिंट र्रहुंना इस्मि आल्ला रहां आपनी रहां अनि यह पचास साल पूरे होने पर गॉर्डन जुबली हो रही है शायद हमारे अब्दुरशीद भाई को याद होगा कि पच्चीस साल पहले सिल्वर जुबली के प्रोग्राम में भी मैं हाजीर था और फर्क इतना था कि उस वक मैं स्टेच पर नहीं था एलाउंसर साब की जगा पर था पच्चीस साल में इतनी प्रगती हुई कि एलाउंसर की जगा से इस्टेच पर बैठने का मौका मिला और दूसरी बात हमारे मदली से तामीर मिल्लत से जो तश्रीफ लाएं उनकी याद दिहानी के लिए अरस कर दो उसक मरहूम हमारे खास रफीक और दोस परस्तनला वाट की ओभी मेंबर में भी मेंबर तो जनाब सुलिमान सिकंदर साब उस वक तश्रीफ लाए थे और उनकी हाजिरी के अंदर वो पच्चीस साल पहले सिल्वर जिबली का प्रोग्राम हुआ था मैं आपको अंजुमन की कारकरदगी के बारे में एक ही बात अरस करूंगा अब्दुरशीद भाई और उनकी पूरी टीम काबिल मुबारक बाद है बहुत ही मुबारक बाद के काबिल है जरा सुनिये तो मैं किस बात पर मुबारक बात देता हूँ ये अल्लाह के वो बंदे हैं जिनोंने तै कर लिया है कि किसी गरीब को उसकी गरीबी की वज़ा से जाहिल नहीं रहने देंगे ये इनके अजाईम है और ये काबिल लाख मुबारक बाद अजाईम है कि कोई गरीब से गरीब भी अपनी गरीबी की वज़ा से जाहिल नहीं रहेगा और इनकी ये खिद्मत आप सुएनियर में पढ़ रहे हो मैं अल्ला को घवा रखकर की कहता हूँ मैंने अंतापूर के जंगल में उनकी सेवा को अपनी आँक से देखा है इसलिए आप हज़रात की टीम वाकी काबिल मुबारक बाद है अल्ला ताला आप हज़रात को और भी अजाईम और हिम्मत अता फरमाए क्योंकि हमारे इलाके के मुझलमान भाई बैठे हैं और देशवाजी मेरे भाई बंदु भी बैठे हैं और फौरें से आए हुए हमारे बहुत से हज़रात बैठे में एक बात कहना चाहता हूँ जो आजकल में हर जगा कहता हूँ हमारे दक्षिर गुजरात के मुसल्मानों की एक मेंटालिटी है और वो ये है कि हर एक बाप का हर एक माप का मा का एक खौब होता है कि बच्चा बड़ा होते ही उसको फॉरें भेज देना है इंडिया में रखना ही नहीं है तो उस पर मैं एक बात अरस करना चाहता हूँ कि हमारी यह शरीयत के अंदर एक तालिम है कि बच्चा पैदा हो तो उसके कान में अजान कहो और दूसरे कान में इकामत कहो तो मैं जनरली बयानों में यूं कहता हूँ कि हम लोग अजान देने के बाद धीरे से यूं कहते है बेटा मोटो थे इने आपने फॉरें जवान उचे तो अब मैं साथ में एक बात यूं कहूंगा हर मा को हर बाप को हर अजान देने वाले को कि बच्चे को पैदा होने के बाद अजान दे कर यूं कहे न कि बेटा मोटो था इने बार जाज़े पर पड़ी आने भड़ी ने जाज़े एक लब्ज और भी उसके अंदर बढ़ा देना है एक मसला चुकि मुफ्ती भी हो इसलिए शरीयत की भी मुझे बात करनी बढ़े गई हमारे इसलामिक और खास तर पर फिके हनफी के जो लौ जिस बुक के अंदर जमा किये गए उसका नाम शामी है शामी के बिल्कुल शुरू में एक मसला लिखा है वो इस वक आपको बतला दूँ मैथमेटिक्स जोगराफिया गणी भुगोड खगोड सास्तरा ऐसे उलूम को ऐसी चीजों को पढ़ना मुसलमानों के लिए फर्जे किफाया है जो दरजा जनाजी की नमास का है फर्जे किफाया का कि किसी का इंतिकाल हो जाए तो उसकी जनाजी की नमास पढ़ना फर्जे किफाया है वो ही दरजा है एक सब्जेक जोगराफिया गणी थगोर शास्तर वगेरा सीखने का इसलिए कि जब इन चीजों को पढ़ेंगे तो ही जाकर कि कुरान के मिरास के मसाइल को सही समझ सकोगे तो ही जाकर नमाज का सही वक्त मुतायन कर सकोगे और सही वक्त पर नमाज अदा कर सकोगे जोग्राफिया, इंग्लिश, ये सब नॉलेज हम पढ़ाए, ये आज के जमाने की बहुत अहम और सक्त जरूरत है, एक बात, बहुत कुछ कहने को तो दिल चाह रहा है, लेकिन, यहां बार्ड पर लिखा हुआ है, मदरेसा प्राथमिक शाला, आप सामने देख लीजे, उसके हवाले से मैं कहना चाहता हूँ, कि मदरसों के अंदर, आप देख रहे हैं, इतनी अच्छी अच्छी बाते सिखलाई जा रही है, जिससे के आज एक गंदा माहूल खड़ा किया जा रहा है, मदरसे के बारे में लोगों के दिमाग बिगाडने का, तो वो पढ़ ले इस बार को के मदरसे के जरीए से भी कौम और देश की सेवा के कितने अच्छे अच्छे काम हो सकते हैं, और हमारे सिक्षन अधिकारी श्री, हमारे अब्दुर रशीद भाई के चेहरे की बात कर रहे थे, तो मैं कहूंगा उनके चेहरे पर एक और चीज़ भी देखने के लाइक है, के इसलामी कानून के मताबिक मुकमल दाड़ी के साथ वो कौम और देश की सेवा में राद दिन लगे हुए हैं, और ये सिखने की चीज़ें के दाड़ी वाले भी देश के वफादार हुआ करते हैं, और देश का भला और अच्छा चाहने वाले हुआ करते हैं, इसलिए सेंस और टेक्नलोजी का बोल बाला है, आओ, आगे बढ़ो, एजुकेशन में आगे बढ़ो, जो इसमें आगे बढ़ेगा, भविश्य उसका होगा, मुस्तक्बिल उसके कदम चुमेगा, मैं फिर से मुबारक बात देता हूँ, अकबर इलहबादी के शहर के साथ, अकबर एक बात बंदे आजिस की रहे याद, अल्लाह को और अपनी हकीकत को न भूलो, और अपने मिशन की एक बात करके मैं अपनी जगा पर बैठूंगा, कितना अच्छा ये प्रोग्राम है, इसमें कोई अपनी मुस्लिम या हिंदू एडेंटिटी के साथ आया नहीं है, इस वक भारत देश के नागरी कहें, और आज हमारे देश को ऐसी कोमी एक्टा की बड़ी सخت जरूरत है, अगर इस तरह की कोमी एक्टा, आपस में एक दूसरे के साथ communication, एक दूसरे के साथ तालुक और मिलना जूलना बढ़ेगा, तो दुनिया में हमारे देश को महासत्ता बनाने स कोई नहीं रोक सकेगा